भाई लोग भाई लोग, Bhool Bhulaiyaa 3 का Trailer आ चुका है, तो आओ फटाफट बात कर लेते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। यार Trailer देखने के बाद ना एक बात तो आई रियलाइज कि नोस्टाल्जिया फैक्टर कितना ज्यादा वर्क कर जाता है। गदर 2 में भी नोस्टाल्जिया फैक्टर वर्क कर गया था और अभी जब ओजी मंजुलिका मोंजुलिका यानी कि Vidya Balan वापस आ रही है एंड जिस तरह से वो आमी मंजुलिका बोल रही है, भाई थिएटर ऑडियंस सीटियां तालियां तो मारेंगी ही, लेकिन उनके फटेंगी अलग से। तो एक बात तो मैं डेफिनेटली कह सकता हूं कि ये नोस्टाल्जिया लोगों को जरूर हिट कर जाएगा। ऊपर से भाई साहब ये क्या कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हो, मंजुलिका विद्या ही है ना कि Madhuri Dixit जी है। इधर विद्या भी बोल रही है आमी मंजुलिका, उधर माधुरी भी बोल रही है आमी मंजुलिका। पहले लड़ते हुए दिखाया जा रहा है, बाद में दोनों मस्त चिल मार रहे हैं एक साथ। भाई क्या पका रहे हो हांडी में? देखो Madhuri Dixit के एक्टिंग स्किल्स को मुझे अलग से बताने की जरूरत नहीं है एंड ये जो कास्टिंग हुई है ना माधुरी जी की, ये इस मूवी को शायद एक अलग लेवल ले जाएंगी। मैंने जब इनका प्रीमियर चल रहा था तो सोशल मीडिया पे एक पोस्टर वायरल हो रहा था, तो वो देखा, माधुरी जी को पोस्टर में देखा एंड I was like चलो ये रूमर तो नहीं था। एंड now trailer में भी देख लिया है। ऊपर से Bhool Bhulaiyaa फ्रेंचाइजी के पहले मूवी से Horror Comedy का जो जलवा चल रहा है मार्केट में, आज Horror Comedy पीक पे है and you can not deny it. Stree, Stree 2, Munjya, Bhediya, ये सब तो यार बाद में आए हैं, लेकिन इन सबको एक रास्ता दिखाया था अक्षय विद्या की Bhool Bhulaiyaa ने। एंड Trailer से तो हम Horror एंड कॉमेडी दोनों का अंदाजा लगा ही सकते हैं। Kartik Aaryan ने जब अक्षय पाजी को रिप्लेस किया था तो उन पर बहुत उंगलियां भी उठी थी, लेकिन he proved it in second part and उनका रूह बाबा वाला अवतार लोगों ने फिल्म में काफी पसंद किया and he is back in that अतरंगी अवतार अगेन। साथ में अपने छोटे मियां भी उनकी, अ, भूत भगाओ बिजनेस का हिस्सा दिख रहे हैं, like they are kind of पाखंडी बाबा जो अब प्रोफेशनली ये काम चला रहे हैं बाबा सर्विसेज के नाम से I think. And कहीं ना कहीं मुझे ये भी लग रहा है कि ये मूवी इसके पहले या दूसरे पार्ट से कनेक्टेड नहीं होंगी। हाँ, रूह बाबा, मंजुलिका, हवेली का दरवाजा एंड म्यूजिक, ये सब फिर से यूज किया गया है ताकि एक नोस्टाल्जिया फैक्टर ऐड हो सके, लेकिन उसके अलावा स्टोरी लाइन नई तो लग रही है, क्योंकि स्टार्टिंग में किसी रक्तघाट का जिक्र हो रहा है, ऊपर से दो दो मंजुलिका, अब ओरिजिनल कौन है इस पर ये स्टोरी घूमती नजर आ रही है। एंड ये जो नोस्टाल्जिया की बात कर रहा हूं मैं, वो ज्यादा हिट इसलिए भी हो रहा है क्योंकि रीजन नंबर 1 इसका BGM, reason number 2 Rajpal Yadav, reason number 3 OG Manjulika and fourth reason I hope कि वो हो जाए बस, मंजुलिका आई है तो यार अक्षय पाजी को भी लाओ, भगवान भला करेगा तुम्हारा, तुम्हारी पिक्चर 2000 करोड़ पार कर जाएगी। बस अक्षय पाजी का एक छोटा सा कैमियो ही तो मांग रहे हैं हम लोग। बाकी Trailer पूरा पूरा 3 मिनट 50 सेकंड का है एंड पूरे Trailer में सबसे ज्यादा मुझे हंसी आई नेटफ्लिक्स वाले जोक पे, गजब लिखा है भाई। एंड if you notice, क्या आपने welcome movie के मजनू भाई की पेंटिंग देखी?
43 सेकंड पे पॉज करना, पता चल जाएगा। ऊपर से तड़का लगाने नई एंट्री हुई है Triptii Dimri की। I hope कि इनकी केमिस्ट्री बड़े पर्दे पर काम कर जाए। ओवरऑल I notice की प्रेजेंटेशन तो बहुत बढ़िया है, डार्क सीन्स काफी अच्छे से उभर कर आ रहे हैं with some visual effects and story line अच्छी निकल गई तो भाई इस मूवी को ब्लॉकबस्टर होने से वैसे भी कोई नहीं रोक सकता। बाकी विद्या एंड माधुरी जी का डांस फेस ऑफ भी हमें दिखने वाला है एंड I think इनकी स्टोरी कहीं ना कहीं उन दोनों के पास्ट से कनेक्ट भी करवाई जाएगी। बाकी विजय राज भी मुझे दिखे एक प्रोमिनेंट रोल में, जो कि अगेन एक बहुत अच्छे एक्टर है। बाकी मूवी आ रही है इसी दिवाली 1 नवंबर को। आप बताओ आपको कैसा लगा Trailer, कमेंट में जरूर लिखना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।